मन्सुं माड़या जी स्पिकर सार पार्थी रेसलर विनेश फोगाट पेरिस ओलमपिक की स्पर्दा से बाहर होने पार एक वक्तव्य देना चाहता पार्थी रेसलर विनेश फोगाट को ताई केटेगरी में ज्यादा वजन 100 ग्राम होने की वज़ा से पेरिस ओलमपिक से बाहर होना पड़ा है विनेश पचास केजी की केटेगरी में खेल रही थी इस पर्दा के लिए विनेश का वजन 50 किलोग्राम होना अनिवारे था अनुचेद अग्यार के अनुसार यदि कोई एथलीट वजन माप प्रथम अथवा द्यूती में भाग नहीं लेता है अथवा असफल हो जाता है तो उसे प्रतियोगिता से बहार कर दिया जाता है और बिना किसी रेंग के अंतिम्स खान पर रखा जाता है 7 अगस्ट 2024 को पच्चास किलोग्राम महिला कुस्ती के लिए वजन का निर्धारण 7 बज़ के 15 मिट और 7 बज़ के 30 मिट पेरिश समय के अनुसार रेपोचेज और फाइनल में भाग लेने वाले पहलवानों के लिए किया गया था विनेश का वज़न पच्चास किलो सो ग्राम पाया गया इसलिए वेस पर्दा के लिए अयोग्य गोशित की गई इस मामले को लेकर पार्ती ओलंपिक संग ने आंतराष्टी कुस्क्ति संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पार्तिया ओलंपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंत्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कार्यवाही करने के लिए उचित एक्षन देले के ल में पहुंचने ओलि पहली भारती महिला रेस्टर बनी थ। सेमी फाइनल में उन्होंने क्यूबा की पहलवान गुजमान लोपेजी को कौर्टर फाइनल में यूकरेन की औकसाना लिवाच और प्री कौरर्टर फाइनल में वर्ल्ड चेंपियन जापान की उआ सुसाकी को 3- तू से मात दी थी उन्हें बुद्धवा साथ अगस्ट की रात करिब दस बजे गोल्ड मेडल के अमेरिकी रैसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था जहां तक उनकी तैयारी है तू सहायता का प्रश्ण है पारत सरकाने विनेश फोगात की उनकी आवशक्ता के अनुसार हर संबो सहायता प्रदान की है उनके लिए पार्सनल स्टाफ भी नियुक्त किये गए है जो अपने क्षेत्र के विशशक्य है उनके साथ हंगरी के विख्यात कोच ओलेर अकोस और फिजियो अर्श्विनी पार्टी हमेशा रहते हैं इनको ओलंपिक के लिए इनके अतिरिक्त व्यक्तिकत सहायक स्टाफ जैसे विबिन स्पारिंग पार्टनर्स स्टेंथ और कंडिशनिंग विशशक्य के लिए वित्ती सहायता प्रदान की गई जिसका वीवरन इस प्रकार है ओलेर अकोच कोच के रुप में उसके साथ थे वैन पैट्रिक लॉंबार्ड स् स्टेंथ और कंडिशनिंग विशशक्य शुभम और अर्विन स्पारिंग पार्टनर इनको पेरिस ओलंपिक चक्र के लिए कूल सतर लाक फोटिफाइव थाउजन्ड सेवन हंडेड सेवन्डिव की वित्ती सहायता दी गई है जिसका वीवरन इस प्रकार है स्पैन के ग्रे अतिरिक्त वित्ती सहायता इसके अलावा फ्रांस के बुलों सुमेर में पूर्वा ओलंपिक प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता की है 2024 आंतराष्टी कुस्ति संग सेकंड रेकिंग सीरीज में 6 जुन से 9 जुन 2024 चार दिन तक बुड़ा पेश्ट अंगरी में भाग लेने के लिए और 10 जुन से 21 जुन 2024 तक टाटा ओलंपिक सेंटर अंगरी में आंतराष्टी प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता के लिए वित्ती सहायता की है स्टेंथ और एर कंडिशन कोच मिस्टर वाइने पैट्रिक लॉंबार्ड के लिए टाटा ओलंपिक सेंटर हंगरी में 10 जुन से 21 जुन 2024 ग्यारा दिन तक आंतराष्टी प्रश्रिक्षन शिवीर में भाग लेने के लिए भी वित्ती सहायता की है 13 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 चार दिन तक बुड़ापेश्ट हंगरी में फौर्थ रेंकिंग सीरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुलाई 2023 16 दिन तक बुड़ापेश्च हंगरी में प्रश्रिक्षन शिवीर हेतू इसको वित्ती सहायता की है वेमेकें बुर्गेरिया में 10-11-2022 से 3-12-2022 तक प्रश्रिक्षन के लिए वित्ती सहायता दी है उनके है प्रकिरिया के लिए आवश्यक पूपतर्ण खरीदने के लिए भी वित्ती सहायता की गई है दो हजार बीस टोक्को ओलम्पिक चक्र में एक करोड त्यरह लाग अठानवे हजार दोसो चौविश रुप्य का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था दोसो चौविश पेरिस ओलम्पिक चक्र में भी टार्गेट ओलम्पिक पॉडियम स्कीम में तेपन लाग 35,746 और वार्षिव ट्रैनिंग अवन्स परधा केलेंगडर में 17,10,000 पूल मिलाके 17,45,775 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहायता करके उसको सक्षम करा गया झाल